हेलो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि सारी लेटेस्ट अपडेट और वीडियो आप तक पहुंचे सबसे पहले।
Hello students, welcome to English online. आज हम इस क्लास में डिस्कस करेंगे ग्यारहवीं क्लास की स्नैपशॉट्स बुक के चैप्टर थ्री Ranga's Marriage को, रिटन बाय मस्ती अयंगर। इसके important short and long answer type questions exam के लिए कौन-कौन से इम्पोर्टेंट हैं उनको डिस्कस करने जा रहे हैं। सबसे पहले बहुत ही ब्रीफ में, बहुत ही शॉर्ट में I will discuss the story of this lesson. इसमें रंगा एक लड़का है जो कि गांव से बिलोंग करता है और उसके फादर जो कि एक अकाउंटेंट हैं। गांव का माहौल एकदम से बहुत सिंपल है, भोले भाले लोग हैं, इनोसेंट हैं, निर्दोष हैं। वो इंग्लिश का एक वर्ड भी नहीं जानते हैं। और अकाउंटेंट जो कि रंगा का फादर है वो बड़ी हिम्मत जुटाता है कि अपने बेटे रंगा को इंग्लिश पढ़ने के लिए गांव से बाहर बेंगलोर सिटी में भेजता है। और जब ये, अ, रंगा वहाँ से पढ़ने के बाद अपने गांव वापस लौटता है तो गांव के सभी लोग बड़े उत्सुक हैं उससे मिलने के लिए कि शहर में जाने के बाद और इंग्लिश पढ़ने के बाद उसमें क्या परिवर्तन हुआ है, क्या चेंज आया है। एक फंक्शन की तरह सभी लोगों का जमावड़ा लग जाता है उसके welcome के लिए, उसको देखने के लिए। जैसे ही रंगा आता है सब लोग उसे देखते हैं, बड़े भोले भाले लोग हैं, देखते हैं कि वही लेग हैं, वही हैंड्स हैं, वही आइज़ हैं, इनमें तो कोई परिवर्तन नहीं हुआ है। और रंगा उस समय अपनी, अ, कल्चर को फॉलो करता है जो कि गांव की कल्चर है, उसी तरह से बात करता है, सबको नमस्कार करता है। तो सभी लोग पाते हैं कि उसमें कोई परिवर्तन नहीं हुआ है, आज भी वो अपनी कल्चर को फॉलो करता है। नैरेटर जिसने कि जो कि ऑथर है, लेखक है, वो भी वहाँ पर मौजूद है, वो भी ये देख, देखता है कि क्या उसमें कोई परिवर्तन आया है, लेकिन कोई परिवर्तन नहीं आया। रंगा, आ, नैरेटर के पैर छूता है, अपनी कल्चर को फॉलो करता है। नैरेटर जो कि ऑथर है, लेखक है, वो समझता है कि लड़का अच्छा है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं आया है।
और अब उसकी शादी होनी चाहिए, लेकिन उसकी शादी के लिए कोई सुंदर लड़की चाहिए। वो उसे शादी के बारे में पूछता है, लेकिन रंगा मना कर देता है कि कोई सुटेबल लड़की उसे मिलेगी जो कि बहुत ही वर्चुअस होगी, टैलेंटेड होगी, प्रूडेंट होगी, समझदार होगी, उसके साथ वो शादी करेगा। अब ये ऑथर जो कि उसकी शादी कराने के लिए आ, कराना चाहता है, उसमें लग जाता है। तभी वो पाता है कि रामराव के घर उसकी नीस, उसकी भतीजी आई हुई है। उसकी भतीजी के पेरेंट्स की डेथ हो गई थी, इसलिए वो उसी के घर पर रहती थी, शहर से आई थी, टैलेंटेड थी, वीणा बजाना और हारमोनियम बजाना जानती थी, गाना जानती थी। ग्यारह वर्ष उसकी एज थी। लेखक उसके घर जाता है और उस लड़की को देखता है तो वो एकदम से डिसीजन लेता है कि ये लड़की रंगा के लिए बिल्कुल सही रहेगी। लेकिन अब बात उनकी मीटिंग कराने की थी, तो राम राव से लेखक कहता है कि वो इस लड़की को हमारे घर भेज दे, बटर मिल्क लेने के लिए, छाछ लेने के लिए, लस्सी लेने के लिए। और वो लड़की घर पर आती है और वहाँ पर वो उसे कहता है गीत गाने के लिए, वो लड़की गाती है। रंगा को भी बुलाया जाता है। रंगा दरवाजे को के अंदर से उसको देखता है गाते हुए, वो बड़ा ही इम्प्रेस होता है। तभी वो लड़की अचानक ही रुक जाती है और वो लड़की के बारे में लेखक से पूछता है, लेकिन लेखक उसे कहता है कि तुम्हें तो मैरिज नहीं करनी है, तुम्हें ये बात पूछने की क्या आवश्यकता है, और वो वहाँ से चले जाते हैं। रंगा बड़ा ही डिस्टर्ब होता है, ये थॉट उसके माइंड में चलता रहता है उस लड़की को लेकर। और वो अगले दिन जब ऑथर से मिलता है तो ऑथर उससे पूछता है कि why are you so much disturb, लगता है कि आप किसी बात से डिस्टर्ब हैं, कहीं इसका रीज़न रत्ना तो नहीं है। Ratna was the name of that girl. लेकिन वो मना करता है। तब लेखक उससे कहता है कि चलो हम किसी एस्ट्रोलॉजर के पास जाते हैं, उससे पूछते हैं कि रीज़न क्या है। वे एस्ट्रोलॉजर के पास जाते हैं। एस्ट्रोलॉजर से लेखक पहले ही मीटिंग कर लेता है और फिक्स कर लेता है कि उन्हें क्या कहना है। जो वो बताया जाता है एस्ट्रोलॉजर वैसा ही बोलता है कि तुम्हारी शादी एक ऐसी लड़की से होगी जिसका आर से नाम शुरू होगा। वो ये भी हो सकती है दो दो तीन नाम वो अलग बोलता है ताकि उसे एहसास ना हो जाए कि ये आ, बिल्कुल फिक्स है पहले से ही। उसके बाद वो रत्ना का नाम लेता है। तब रंगा के दिमाग में बात आ जाती है कि जब एस्ट्रोलॉजर भी ये बोल रहा है तो उसे रंगा रंगा को रत्ना से मैरिज कर लेनी चाहिए और अल्टीमेटली उनकी मैरिज हो जाती है।
ये इसमें कहानी दी गई है, इसमें कुछ शॉर्ट क्वेश्चन है, कुछ लॉन्ग क्वेश्चन है। लॉन्ग क्वेश्चन एक है, शॉर्ट अबाउट सिक्स और सेवन है। देखिए क्वेश्चन नंबर वन जो शॉर्ट में आता है ये इंपॉर्टेंट इन्हीं इन्हीं में से एग्जामिनेशन में आएगा। What does the writer call Indian geographers a flock of sheep? क्योंकि उसके रंगा के गांव का नाम होसाली है, होसहल्ली भी हम उसे बोलते हैं। और इस गांव का नाम, जबकि ये गांव कई चीज़ों के लिए बहुत फेमस है, यहाँ के जो कुछ आ, पेड़ हैं उन पर ऐसे पत्ते लगते हैं जो कि खाना खिलाने के लिए जो पत्तल होती हैं उनके रूप में प्रयोग किए जाते हैं। दूर दूर से लोग यहाँ लेने के लिए आते हैं। लेकिन उसे बड़ा ताज्जुब होता है कि किसी ने भी उसके गांव का वर्णन आ, कहीं पर नहीं किया, किसी भी ज्योग्राफर ने, किसी भी भूगोलवेता ने उसका वर्णन नहीं किया। और हमेशा जो है सभी लोग फ्लॉक ऑफ शीप का मतलब है जो अंग्रेज़ लोग हैं, साहब लोग हैं, उनको ही फॉलो करने में लगे रहते हैं। इसका आंसर है the writer feels that Indian blindly follow the Sahibs in England like a flock of sheep. Flock of sheep भेड़ों का एक झुंड होता है, जिस तरह से अपने मालिक को जिस तरह से वो फॉलो करता है, ठीक उसी प्रकार से साहब लोगों को फॉलो करते हैं ये लोग। He quotes the example of his village Hosahalli, अपने गांव का उदाहरण लेता है होसहल्ली का। Not finding a mention anywhere, जिसका कहीं भी जिक्र नहीं हुआ है। He says, वो कहता है that the English writers did not mention about this small village, कि इंग्लिश राइटर्स ने भी इस छोटे से गांव का कहीं वर्णन नहीं किया। Indian geographers too did not mention of it in geography book. जो ज्योग्राफी बुक में इंडियन राइटर्स ने भी इसका कहीं वर्णन नहीं किया। बड़ा सरप्राइज होता है। क्वेश्चन नंबर टू है why were the people of the village curious to see Ranga? Ranga को देखने के लिए गांव के लोग क्यूरियस क्यों थे? Ranga was the son of the village accountant. Ranga जो कि गांव के अकाउंटेंट का बेटा था। The people of the village were curious to see Ranga. Ranga को देखने के लिए लोग इस पर इसलिए उत्सुक थे whether he had changed after staying in the city, कि शहर में ठहरने के बाद उसमें क्या क्या परिवर्तन हुआ था। Because many villagers did not know to learn English when this story took place, क्योंकि बहुत से गांव वाले अंग्रेजी नहीं जानते थे उस समय तक जब ये कहानी घटित हुई थी। Ranga was the first one to go to Bangalore for his education. अपनी एजुकेशन के लिए रंगा पहला व्यक्ति था जो कि एजुकेशन के लिए बेंगलोर गया था। And his home coming was celebrated, इसलिए जब वो घर पर वापस लौटा तो उसको सेलिब्रेट किया गया था। And people flocked to witness the change, और लोगों का एक बहुत बड़ा झुंड जमावड़ा इकट्ठा हुआ था ये देखने के लिए कि उसमें क्या परिवर्तन हुआ। Ten years of Bangalore brought in him, क्या क्या परिवर्तन हुआ था। Question number three, what about Ranga impress the narrator in the first meeting? पहली मीटिंग में नरेटर से आ, रंगा इतना प्रभावित क्यों हुआ या रंगा ने उसको इतना प्रभावित क्यों किया? When Ranga return after learning English from Bangalore, जब बेंगलोर से इंग्लिश पढ़ने के बाद वापस लौटा, ही नोटिस द नरेटर, उसने नरेटर से मिला। When the crowd had melted away, जब भीड़ वहाँ पर जमा हुई थी, he came to the narrator and did a namaskar respectfully saying, बड़े ही विनम्रतापूर्वक सम्मानपूर्वक उसने उससे नमस्कार किया, कहा I am all right with your blessing, आपके आशीर्वाद से मैं बिल्कुल ठीक हूँ। His namaskar was traditional and respectful, उसकी जो नमस्कार थी वो एक परंपरागत थी, सम्मानजनक थी। अनलाइक द मॉडर्न प्रैक्टिस, आधुनिक प्रकार की नहीं थी। He bent low to touch the narrator's feet, उसने झुककर नरेटर के पैरों को छुआ, इससे वो बड़ा प्रभावित हुआ। क्वेश्चन नंबर चार है, what kind of a bride was Ranga looking for? Bride दुल्हन को कहते हैं, किस प्रकार की दुल्हन की तलाश रंगा को थी, क्यों थी? Ranga wanted to marry a mature girl who would be able to talk lovingly. वह एक ऐसी मैच्योर लड़की से शादी करना चाहता था जो बहुत प्यार से बातें करे। A very young girl was unlikely to understand him, एक ऐसी लड़की जो उसको समझ सके। And could misconstrue his words, और जो अपने शब्दों को निभा सके। स्पोकन इन लव, प्रेम से बोले। He cited the example of Dushyanta who had fallen in love with the mature Shakuntala. वो इसके लिए उदाहरण देता है कि जिस प्रकार से दुष्यंत को शकुंतला से प्यार हो गया था, बड़ी मैच्योर थी। He felt he could only marry a girl he admired. उसने महसूस किया वह केवल उसी लड़की से शादी कर सकता था जिसकी वो प्रशंसा उसने की थी। He decided to remain a bachelor if he could not find the right girl. उसने ये भी कहा नरेटर से कि यदि उसे कोई इस प्रकार की सही लड़की नहीं मिली तो वो जीवन भर कंवारा रहेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, who was Ratna? रत्ना कौन थी? Why was a narrator keen on getting her married to Ranga? Ranga से मैरिज नरेटर उसकी मैरिज रंगा से क्यों कराना चाहता था? Ratna was Rama Rao's niece. Ratna Rama Rao's की भतीजी थी। Who had come to stay with him as her parents had died, जो रहने के लिए वहाँ आई थी क्योंकि उसके पेरेंट्स की डेथ हो गई थी। She was from a big town, वो एक बड़े नगर से आई थी। Knew how to play the veena and the harmonium, veena और हारमोनियम बजाना जानती थी। And had a sweet voice, उसकी आवाज़ बड़ी सुरीली थी। The writer considered her a suitable match for Ranga. लेखक ने इस बात पर विचार किया कि रंगा के लिए ये एक सुटेबल मैच होगा। Question number six, how did the narrator arrange a meeting between Ratna and Ranga? उन दोनों के बीच में किस प्रकार से नरेटर ने मीटिंग कराई, कैसे व्यवस्था की? The writer went to Rama Rao's house, लेखक रमाराव के घर पर गया। And asked his wife to send Ratna to fetch the butter milk, और उसने उसकी पत्नी से कहा कि वो रत्ना को भेज दे उसके घर लस्सी लेने के लिए। That the narrator promise to send, और नरेटर ने उन्हें लस्सी देने का वायदा किया। व्हेन रत्ना केम, जब रत्ना आई, he told her to sit, उसने उसे बैठने के लिए कहा। And requested her to sing a song, उसे एक गीत गाने के लिए कहा, उससे रिक्वेस्ट की। He then sent for Ranga, तब उसने रंगा को भी बुला लिया। वाइल she was singing, जब वह गा रही थी, Ranga reached the door, Ranga दरवाजे पर पहुंचा और उसने उसे गाते हुए सुना। अब क्वेश्चन नंबर सेवन आता है, what was Ranga's reaction, Ranga की क्या प्रतिक्रिया थी? How did Ratna react to him, और रत्ना ने किस प्रकार से प्रतिक्रिया की? Ranga was taken in by the singing, Ranga उसी समय वहाँ आ गया था जब वो गा रही थी। He stopped at the threshold, threshold दहलीज को कहते हैं, दरवाज़ा। वह दहलीज में रुक गया। As he did not want the singing to stop, वह नहीं चाहता था कि ये गीत रुके। But was curious to see the singer, लेकिन वो गाने वाले को, गायक को देखने के लिए बड़ा उत्सुक था। केयरफुल्ली ही पीप्ड इन, बड़ी सावधानी पूर्वक उसने अंदर झांका। इन मैंने अंदर, पीप्ड झांका। The light coming into the room was blocked, जैसी वो झांकने लगा, जो सूर्य की किरणें, जो लाइट कमरे में आ रही थी, वो एकदम से बंद हो गई, ब्लॉक हो गई। रत्ना लुक्ड अप, रत्ना ने ऊपर देखा। And seeing a stranger there, वहाँ एक अजनबी को देखकर सडनली स्टॉप्ड सिंगिंग, उसने अचानक ही गाना बंद कर दिया। दोनों की ये प्रतिक्रिया रही थी। क्वेश्चन नंबर एट है, what information did the narrator give Ranga that disappointed him? Narrator ने रंगा को क्या इन्फॉर्मेशन दी जिससे वो बड़ा निराश हुआ? Why do you think he did that?
जो उसने किया उसके बारे में तुम क्या सोचते हो? The narrator told Ranga that Ratna was married a year ago. Narrator ने रत्ना को, नैरेटर ने रंगा को बताया कि रत्ना की शादी एक वर्ष पहले हो चुकी थी। उसने झूठ बोला ये देखने के लिए कि वो क्या प्रतिक्रिया करेगा, क्या एहसास करेगा, क्या वास्तव में वो उससे शादी करना चाहता है। He did this to help him realise, उसने इसलिए ऐसा किया उसको रियलाइज़ कराने के लिए, his own feelings, अपनी भावनाओं को, फॉर the girl, उस लड़की के लिए, and not get carried away by western ideas. कहीं इस चीज़ को वेस्टर्न आइडियाज़ के आधार पर तो नहीं ले रहा है। The writer got the desired result, और लेखक को जो वो चाहता था वो परिणाम भी मिल गया था। चूँकि उसने आ, रंगा को देखा, जैसे उस रंगा ने सुना कि रत्ना की एक वर्ष पहले शादी हो गई थी तो बहुत डिस्टर्ब हो गया था, परेशान हो गया था। लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में देखिए, केवल एक क्वेश्चन इसका है, यदि एग्जामिनेशन में आता है तो यही आएगा। Discuss the reaction of the narrator and the people towards Ranga when he came back to his village from Bangalore. जब बेंगलोर से रंगा अपने घर वापस आया तो उस समय लोगों की और नैरेटर की क्या प्रतिक्रिया उसके बारे में थी। Ranga was the son of the village accountant. ऊपर से ही मैंने शॉर्ट क्वेश्चन लिया, इसको यहाँ पर ऐड कर दिया। जब शॉर्ट याद करोगे तो इसमें ही ये लॉन्ग याद हो जाएगा। इसकी हिंदी में ऊपर पढ़ा चुका हूँ। Ranga was the son of the village accountant. He was the first person from the village to be sent to Bangalore to study. The people of the village were curious to see Ranga whether he had changed after staying in the city, because many villagers did not know English when this story took place. Ranga was the first one to go to Bangalore for his education, and his homecoming was celebrated and people flocked to witness the change during the stay in Bangalore brought in him. यहाँ तक मैंने पढ़ाया ऊपर हिंदी फर्स्ट वो क्वेश्चन में, जो कि शॉर्ट क्वेश्चन है। People rushed to his doorstep announcing that the accountant son had come. लोग उसके दरवाजे की तरफ दौड़ते हुए गए और ये घोषणा करते हुए, चिल्लाते हुए गए कि अकाउंटेंट का बेटा आ गया है। They wanted to go and have a look at Ranga. वे रंगा को एक नज़र देखना चाहते थे। The crowd went and stood in the courtyard. लोगों की एक बहुत बड़ी भीड़ उनके आंगन में इकट्ठा हो गई थी उसके आने से पहले ही।
When Ranga returned after learning English from Bangalore, जब रंगा बेंगलोर से इंग्लिश पढ़ने के बाद वापस लौटा, ही नोटिस द नैरेटर, उस वह नैरेटर से मिला। ये भी ऊपर पढ़ाया जा चुका है। When the crowd had melted away, जब पूरी भीड़ वहाँ जमा थी, he came to the narrator, वह नैरेटर के पास आया, नैरेटर कहानीकार है, and did a namaskara respectfully, और बड़ी ही रेस्पेक्टफुली उसने उससे नमस्कार किया, सेइंग, ये कहकर, I am all right, मैं ठीक हूँ, विद योर ब्लेसिंग, आपके आशीर्वाद से। His namaskar was traditional and respectful, ये भी हिंदी पढ़ाई जा चुकी है कि उसकी नमस्कार बड़ी ही परंपरागत थी, रीति रिवाजिक थी, सम्मानजनक थी, कोई मॉडर्न प्रैक्टिस के आधार पर नहीं थी। He bent low to touch the narrator's feet, और उसने नीचे झुककर नैरेटर के पैर छुए थे। ये दोनों शॉर्ट क्वेश्चन ऊपर से लिए हैं, दोनों की हिंदी ऊपर हो चुकी है। उसके बाद इसका लास्ट है ये paragraph. They were surprised to see that Ranga was the same as he had been six months ago. वे देखकर आश्चर्यचकित थे कि रंगा ठीक वैसा ही था जैसे कि छः महीने पहले था। When he had first left the village, जब उसने पहले गांव को छोड़ा था। An old lady who was near him, एक बूढ़ी महिला उस भीड़ के बीच में थी, उसके पास थी या उसके पास गई। रैन हर हैंड, दौड़कर उसका हाथ पकड़ा। ओवर हिज चेस्ट, उसके सीने पर हाथ रखा। लुक्ड इनटू हिज आइज, उसकी आंखों में देखा। एंड सैड, और कहा, since he still wore the sacred thread, ये आज भी वो पवित्र धागा पहने हुए था। It meant that he had not lost his caste. अर्थात ये बात उसने जो कही थी इसका अर्थ ये है कि अर्थात उसने अपनी कास्ट को नहीं खोया था। कास्ट का मतलब अपनी परंपराओं को नहीं खोया था, वो बिल्कुल वैसा ही था जैसा कि गांव से वापस गया था। अर्थात उसकी रीति रिवाज नहीं बदले थे, उसकी कल्चर नहीं बदली थी, केवल उसने इंग्लिश सीखी थी। Once they realised that Ranga still had the same hands, एक बार उन्होंने फिर महसूस किया कि रंगा की आज भी वही हाथ थे, टांग थी, आंखें थी, नाक थी। दे वेंट अवे, जो उस समय थी जब वो यहाँ से गया था। और इसी के साथ ये लेसन फिनिश होता है। Thank you very much.